जहां एक तरब कृषी बिल को लेकर देश के कई जगहों में किसान आंदोलन चल रहा है वहीं MP में सरकार ने भोपाल के भेल मैदान में किसान संबेलन कायोजन किया इस दोरान किसानों को संबोधित करते हुए मुख्य मंतरी शिवराज सिंग चौहान ने कहा कि इस कानून से किसानों की जिद्गी में करांतिकारी बदलावाएगा भोपाल में कैबिनेट की मीटिंग के बाद सियम शिवराज किसान संबेलन में पहुँचे जहां उन्होंने पुर्व मुख्य मंतरी कमलनाथ पर जम कर निशाना सा था के जूटे प्रमार्पत बाट रहे थे कमलनाथ ने प्रधान मंतरी किसान संबान निदी के लिए किसानों की सूची ही नहीं भेजी थी इससे लाखों किसान लाब लेने से बंचित रहे गये किसान संबेलन में सियम शिवराज ने कहा कि किसान हमारे भगवान है किसान हमारे भगवान है, अपनी जन्ता के हम पुजारी है, उसकी सेवा हमारे भगवान की पुजा है, लेकिन सुन लेना कांग्रेशी हो, कमलनात हो, चाहे बागी कोई और हो, सज्जनों के लिए हम फूल से ज़्यादा कौमल है लेकिन दुस्टों के लिए बज्जर से ज़्यादा कठोर हैं हम और दे मैंने का आजकर अपन तूफा नहीं है धागर बढ़ोबा तोड़ दो देश के कल्लान के लिए देश की प्रिगत्य और विकास के लिए और किसानों की आमदानी बढ़ाने के लिए एक नहीं को कड़े फ्रस्ट लिए हिम्मत के साथ लिए लेकिन वो विरूद कर रहे हैं जिनने सरे आम किसानों को ठगा था कल कमलना ट्वीट करते हैं कि शिवराज सिंग चौहां चौपाल लगा रहे हैं किसान पुत्रों के किसान के विरूद में हरे कमलना जी तुमने क्या दे दिया था कहा था करजा माप कर दूँगा और किबल आपने नहीं कहा था आपके विराज तो गिंती गिन गिन के बोलते थे एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस दस दिन में माप कर दूँगा बेके तुए तकलीफ है करजा माफी के चक्कर में रेगूलर डिफाइटर कर दिये तुमने कांग्रेस ने तो देला ने किया किसान कानूनों कगरोद कर रहे मुझे क्या तो किसान में रोदी अजया मुझे बताओ कांग्रेस यो राहूल गांदी तुमसे भी पूछना चाहता हूँ कि यह 22 करोड़ रुपया भसल भी मा योज्ञा के दादा कमला ठागए सर्याम क्या रहो मीडिया के साथ हम मुख मंत्री बने फाइल वाइल खोली तो पदाजला प्रीमियम का पईसे दादा ने जमा नहीं किया अब 22 करोड़ जमा नहीं हो तो 31 करोड़ किसान को मिले ही बैंक पाने मेरे पास आगे मामा तुम तो बड़े क्रिश्य मंत्री कमल पटेल ने कहा कि किसान अन्न दाता है देश की आत्मा है उन्होंने कहा किसान को उनका हक मिलना चाहिए पियम मोदी ने किसानों के हित में कई फैसले लिए हैं कमल पटेल ने कहा किसानों और गाव में रहने वारे लोगों को प्रॉपरटी का मालिकाना हग दिया जाएगा जिससे वे जरुत परने पर उसका उप्योग कर सकते हैं भाशपा प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने कहा कि हर किसी को अपने उत्पादं का मुल सुनिश्चीत करने का अधिकार है मगर किसानों को क्यों नहीं यह जिकार किसानों को अब तक क्यों नहीं दिया गया यह किसानों का मुलभूत अधिकार है कॉंग्रेस MSP को लेक अधिकार किसानों में भ्रम फैला रही है और इसलिए मोदीज ने कहा है कि यह जो अन्न दाता है जीवन दाता है देश की रीड है देश की आत्पा है किसान इसकी गाओं की प्रापर्टी का मालिका नहक दूँगा ड्रॉन केम्रे से सर्वे होगा आप कलपन करो जो आपका मकान है आपका खलियान है आपके मवेशी की जगह है रहने की जगह है गोडाउन है इनका मालिकाना हक मिलेगा गरीब आद्मी है वो भी जोबड़ी में रहता लेकिन मुश्की मी जगह है 40 साल के आजादी के बाद तक उनको नहीं मिला उनको भी मिलेगा और जब मोदी जी प्रधान मंद्री बने तो उन्होंने इंद्रावाज जो कच्छा आता था उसको बंद करके प्रधान मंद्री आवाज बनाया और शिवरा सिंग्जी चोहांट जी का जो माडल था मुख्यमंद्री आवाज का उसको पूरे देश में लागू किया हमको गर्व है मुख्यमंद्री जी के उपर और भारती जंता पाइड़ी के उपर जो मंद्री परदेश में चालू हुआ वो पूरे देश के लोगों को तीन करोन मकान पके बने नहीं तो पच्पंच साल गानीजी के नाम पर राज करने वाली कांगरेस ने एज भी पका मकान नहीं बनाया मित्रों मैं कहना चाता हूँ इस देश के लोग कंत्र गैंदर कि संबेधानिक बिवस्ता में सबको अपना अधिकार है मुझे ध्यान में है हमारे स्ची मुख्यमंत्री मध्य परदेश के एक किसान परिवार से उस किसानों का दर्द गरीवों का दर्द वो जानते हैं देश के सवसी पढ़ानमंद्री नरेन्द मोधी गरीवों के किसानों के दर्थ को जानते हैं उस विवस्था को जानते हैं मित्रों मैं कहना चाहता हूं कि जिस प्रकार से सब को अपने मूल ले निर्धारित करने का अधिकार है यह फंडमेंटल राइट है तो मित्रों अगर इस देश के अंदर अगर किसान को लगता है कि मेरी फसल जो तैन मन से महनत करके पसीना निकाल करके किसान अपनी फसल को पैदा करता है तो मित्रों मैं किसान भाईयों से पूछना चाहता हूं आपका अधिकार आपको मिलना चाहिए कर नहीं मिलना चाहिए ये किसानों की आबाज के आधार परदेश के प्रधान मंत्री ने तीन प्रगाल के बिल लाकर के एक्ट जो बनाया है वो किसानों के संब्रत और सरक्षण करने के लिए बनाया है संगीत की स्वद लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकदंडियों से सड़कों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राजडीती से उटमीती तक दखन न्यूद आप क्या है? आप देख रहे हैं दखन न्यूद